हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल digitalstudy1 में। और आज की इस वीडियो में हम लोग प्रकार की सहायता से इन सभी कोणों को बनाने वाले हैं जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को बस आप एंड तक देखते रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसके लिए सबसे पहले हमको क्या करना होगा कि सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे। कितना भी सेंटीमीटर का आप लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन आपको एक लाइन ड्रॉ कर लेना होगा। चलिए हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। हमने एक लाइन ड्रॉ कर लिया। चलिए थोड़ा इसको और बड़ा कर देते हैं। ओके, इतना सही है। अब देखिए, अब क्या करेंगे, अब इस जो ये प्रकार होता है इसको लेंगे। इस प्रकार को लेकर एक इसमें एक उचित दूरी ले लेंगे, मतलब, मतलब कि आप इसमें कोई भी डिस्टेंस ले सकते हैं। चलिए हम डिस्टेंस ले लेते हैं कुछ भी। मान लीजिए मैंने इतना डिस्टेंस ले लिया, आप कितना भी डिस्टेंस इसमें ले सकते हैं, उससे कोई अंतर नहीं है। अब इसको सही कर लीजिए, थोड़ा हम सही कर लेते हैं। इसका नाम दे देते हैं, इसका नाम ए लिख देते हैं, इसका नाम बी रख देते हैं। ओके, अब ये जो प्रकार है इसका नोक क्या करना है कि आपको इसके एंड पॉइंट पर रखना है। यहाँ पर ऐसे यहाँ पर इसका नोक आपको रख देना है, ठीक है। यहाँ पर नोक रखने के बाद देखिए अच्छे से इसको रख लीजिए। ओके, इतना सही है। उसके बाद एक हाफ सर्किल ड्रॉ करना है। देखिए ड्रॉ करते हैं। देखिए हमने एक हाफ सर्किल ड्रॉ कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, एक मिनट इसको थोड़ा और बढ़ा देते हैं नीचे की तरफ। अब क्या करना है, अब यहाँ से जो यहाँ पर कटा हुआ है जहाँ से वहाँ से आपको लेना है। यानी कि मान लीजिए कि यहाँ पर कटा हुआ है तो इस पर हम इसको रखेंगे, इसकी नोक को यहाँ पर रख दिए और यहाँ से एक आर्क लगाएंगे, यहाँ से ये इस पर काटेंगे एक। तो देखिए यहाँ पर हमने कट कर दिया। फिर यहाँ से क्या करेंगे, इधर काटेंगे फिर एक। तो देखिए यहाँ से हम रख कर फिर एक और यहाँ काट देते हैं, एक यहाँ काट दिया, यहाँ पर एक कट गया। अब फिर यहाँ से क्या करेंगे कि इधर एक कटाएंगे। तो देखिए यहाँ से इधर एक कटाते हैं। अब इसको क्या करेंगे, कटाएंगे। देखिए ये कट गया। अब देखिए क्या करेंगे कि ये जहाँ जहाँ काटा है वहाँ से स्केल की सहायता से मिला देंगे। तो देखिए हम स्केल की सहायता से मिला रहे हैं। यहाँ से कटा हुआ है तो इसको यहाँ इस बिंदु से इस तरह मिला देंगे। इसको अच्छे से आप कीजिएगा, बहुत ही ध्यानपूर्वक इसको मिला देंगे। देखिए ये हमारा 60 डिग्री का एंगल बन गया, ये 60 डिग्री का एंगल बन गया। अब इसको मिला देंगे, यहाँ पर जो काटा हुआ है उसको मिला देंगे। तो चलिए इसको मिलाते हैं।
ऐसे मिला देंगे। और ये जो हमारा है वो 120 का है। कितना का है? 120 है। 120 डिग्री का एंगल यहाँ पर बन गया। अब देखिए ये जो काटा है उसको इससे मिला देंगे, तो इससे इसको मिला देंगे तो ये हमारा कितना का बन जाएगा, ये हमारा 180 का एंगल बन जाएगा। इसको हम मिला देंगे, यानी कि ये एंगल हमारा कितना का बन गया, 180 डिग्री का। ये 180 डिग्री का एंगल बन गया, ये 60 डिग्री का एंगल बन गया। अब देखिए अब क्या करना है कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो आपने काटा है इस पर आपको इस प्रकार का नोक रखना है। इस प्रकार के नोक को यहाँ पर रखेंगे और इधर एक आर्क लगाएंगे, इधर एक आर्क लगाएंगे। फिर यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से फिर यहाँ से रखकर इस प्रकार को और इधर से आर्क लगाएंगे। यानी कि यहाँ पर काट रहा है, थोड़ा इसको बढ़ा देते हैं ताकि साफ आपको दिखाई दे। तो यहाँ से यहाँ पर काटा है तो फिर क्या करेंगे कि इसको इससे मिला देंगे। तो आइए मिलाते हैं। स्केल से इस तरह से आपको जहाँ पर काटा है वहाँ से इस बिंदु से मिला देना है। देखिए हमने मिला दिया, ये हमारा 30 डिग्री का एंगल बन गया, 30 डिग्री का एंगल बन गया। ओके, अब देखिए अब क्या करना है, अब यहाँ से ये जो आपने यहाँ पर काटा हुआ है इस पर आपको इस प्रकार का नोक रखना है। यहाँ पर हमने नोक रख दिया। अब इधर एक आर्क लगाना है, इधर कहीं भी आप एक आर्क लगा सकते हैं, इधर एक आर्क लगाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो काटा हुआ है यहाँ से फिर उस आर्क को काटना है। यहाँ पर आर्क लगाए हैं, वहाँ पर एक कट लगा देना है, ऐसे कट लगा दिए। अब ये जो कटा हुआ है इससे इसको मिलाएंगे। आइए हम मिलाते हैं इससे। तो इससे इसको मिलाएंगे तो ये हमारा 90 डिग्री का क्या बन गया, एंगल बन गया। ये हमारा एंगल 90 डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का एंगल हो गया। देखिए पहले हम टिक लगा देते हैं कि कौन कौन सा एंगल हमने बना दिया। 30 डिग्री का बना दिया, 60 डिग्री का बना दिया, 90 डिग्री का बना दिया, 120 डिग्री बना दिया और 180 डिग्री बना दिया। अब देखिए क्या करेंगे, अब क्या बनाना है, 15 डिग्री। 15 डिग्री का एंगल बनाने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको रखना है और यहाँ पर एक कट लगा देना है। यहाँ पर एक कट लगाइए। फिर यहाँ से क्या कीजिए, यहाँ जो कटा हुआ है यहाँ पर रखिए नोक को और फिर इधर आर्क लगा दीजिए। यहाँ पर कट रहा है तो इसको क्या कीजिए कि स्केल से ऐसे लेकर और इसको मिला दीजिए, इसको मिला दीजिए स्केल से।
ये जो हमारा एंगल बना वो कितना डिग्री का, 15 डिग्री का एंगल बन गया, यानी कि हमारा 15 डिग्री का एंगल भी हमने बना दिया। अब देखिए अब क्या बनाना है, 45 डिग्री का। तो इसको इसको बाइसेक्ट करेंगे, यानी कि आधा कर देंगे तो हमारा कितना का बन जाएगा, 45 डिग्री का बन जाएगा। तो चलिए इसको और इसको बाइसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको प्रकार का नोक को रखना है और इधर एक कट लगाना है, यहाँ पर एक कट लगाएंगे और फिर इस वाला कट से आपको यहाँ पर एक कट लगाना है। यहाँ पर आप प्रकार को रखिए और यहाँ पर एक कट लगा दीजिए। आप जहाँ काटा है वहाँ पर इस स्केल की सहायता से मिला दीजिए। तो देखिए यहाँ पर काटा हुआ है तो इसको हम मिला देते हैं, इसको मिला देंगे, यानी कि यह हमारा 45 डिग्री का क्या बन गया, एंगल बन गया। अब देखिए अब क्या करेंगे, अब इसको बाइसेक्ट करेंगे इस दोनों को, तो ये हमारा 45 डिग्री का तो काम तमाम हो गया, मतलब का तो हमने निकाल लिया। अब क्या करेंगे, अब इसको इसको बाइसेक्ट करेंगे, इसको यहाँ पर जहाँ कट लगा है यहाँ से और इधर के एक आर्क लगाएंगे, फिर यहाँ से यहाँ एक आर्क लगाएंगे, यहाँ, यहाँ जो कटा हुआ है उसको मिला देंगे। तो इसको मिलाएंगे ये वाला ए से, तो इसको मिला देंगे इस तरह से। ये जो हमारा एंगल बन गया, ये एंगल हमारा कितना का बन गया, 75 डिग्री का एंगल बन गया। अब देखिए अब फिर इसको इसको बाइसेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको ये जो प्रकार है इसकी नोक को रख लेना है यहाँ पर, और यहाँ से एक आर्क लगाना है, ऐसे एक आर्क लगाएंगे और ये 120 का जो यहाँ पर बाइसेक्ट किया है वहाँ से पकड़कर एक आर्क लगाएंगे। देखिए केवल इन दोनों को आधा, इन दोनों का आधा हो जाएगा। ये जो 90 डिग्री के 90 डिग्री है और 120 डिग्री के बीच वाला ये बन जाएगा। तो देखिए इसको हम मिलाते हैं, ये मिला देंगे, तो ये मिलाएंगे तो 105 डिग्री का ये एंगल बन जाएगा, ये एंगल 105 डिग्री का बन जाएगा। अब देखिए ये 120 और 180 को बाइसेक्ट करेंगे, तो 120 या 180 को बाइसेक्ट करेंगे सबसे पहले। तो देखिए यहाँ से इसको बाइसेक्ट करेंगे, इसको अब क्या करेंगे, इसको हम मिला देंगे, तो इसको मिलाइए। अब ये जो कोण बना, ये बना 150 डिग्री का, 150 डिग्री का ये एंगल बन गया। अब देखिए आप 120 को और 150 को बाइसेक्ट कीजिए, तो 120 या 150 को बाइसेक्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमने आर्क लगा दिया एक, और यहाँ से जो यहाँ पर कटा हुआ है यहाँ से पकड़ के एक और आर्क लगा देंगे, तो ये आर्क हमने लगा दिया। अब देखिए अब इसको मिला देंगे, तो इसको मिलाइए, इसको इस तरह से मिला देंगे। इसको मिलाएंगे तो ये जो एंगल बनेगा, ये एंगल हमारा क्या हो जाएगा, कितना होगा, 135 डिग्री का होगा। यानी कि देखिए 135 डिग्री का हमने एंगल बन, एंगल बना दिया, 105 डिग्री का एंगल बना एंगल बना दिया और 75 डिग्री का भी एंगल बना दिया। अब बचा क्या, अब बचा 150 डिग्री, इसका भी बना दिया और 165 डिग्री का बचा है। तो इसको और इसको बाइसेक्ट करेंगे जब, तो 165 डिग्री का एंगल बन जाएगा। आइए बाइसेक्ट करते हैं इसको। यहाँ पर जो काटा है यहाँ से लेंगे और इधर एक आर्क लगाएंगे, यहाँ पर एक आर्क लगा दिए। अब यहाँ से जो 180 डिग्री वाला जो बाइसेक्ट किया है वहाँ से एक आर्क लगाएंगे इस साइड। तो देखिए ये जो जहाँ काटा है वहाँ से इसको मिला देंगे, यानी कि ये हमारा कितना का एंगल बन जाएगा, 165 डिग्री का बन जाएगा। तो इसको इसको मिलाते हैं, देखिए ये बन गया 165 डिग्री का एंगल। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।